हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Coaching Junction में। मैं हूं शशांक मिश्रा और यहां पर हम यूपीएसआई के लिए हिंदी पढ़ रहे हैं। आशा करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बहुत अच्छे से कर रहे होंगे। मेहनत से आप अपनी तैयारी कर रहे होंगे। चूँकि कोरोना की वजह से छुट्टी भी हुई है और आपको घर पर रह के पढ़ाई करनी है। आ, आपके मन में बहुत सारी दुविधाएं हैं, बहुत सारे छात्रों के मन में ये दुविधाएं हैं कि परीक्षाएं होंगी भी या नहीं होंगी, कब कब होंगी, कब नहीं होंगी, टल जाएंगी परीक्षाएं। ये सारी दुविधाएं जो छात्रों के मन में बनी हुई हैं। दोस्तों, मेरी एक बात है, मेरी एक सलाह है आपको कि परीक्षा तो होनी है, आज हो या कल हो, कोरोना ख़त्म होने के बाद होगा, लेकिन परीक्षाएं दो तीन चार महीने के अंदर हो जाएंगी आपकी। इसलिए अपनी पढ़ाई को और अच्छे से मजबूत करिए, पढ़ाई करते रहिए और अपनी तैयारी को और धार देते रहिए। आपको अगर समय मिल रहा है, कोरोना का लाभ अगर आप ले पा रहे हैं छुट्टी का, तो पोस्टपोन होने का लाभ ले पा रहे हैं, घर पर रह के पढ़ाई करने का लाभ ले पा रहे हैं, तो ये बहुत अच्छी बात है। और आप इस बात का इंतज़ार मत करिए कि परीक्षा टल जाए तो आराम से पढ़ें। आप पढ़ाई को अपने धार देते रहिए, जितना ही धार देंगे सफलता उतनी ही ज़्यादा सुनहरी होकर आपके सामने प्रस्तुत होगी। तो खूब मेहनत से पढ़ाई करते रहिए, परीक्षाएं तो होनी है, आज नहीं होंगी तो कल होंगी निश्चित तौर पे। और एक बात और, आप अनावश्यक रूप से बाहर कम निकलें। पर कोरोना चूँकि बहुत ही खतरनाक रूप से फैल रहा है और यह अपने नए रूपों में म्यूटेंट होकर ये फिर से जो है ज़्यादा प्रभावशाली होकर जनता को, जनता के बीच में काफ़ी नुकसान पहुंचा रहा है। आए दिन खबर मिल रही है कोई मर गया, कहीं इधर कोई मर गया, जान पहचान में लोग मरते रह रहे हैं। इस वजह से थोड़ा सा जो है सावधानी बरतिए और घर पर रह के पढ़ाई करते रहिए। तो चलिए टॉपिक पे आते हैं हम लोग, और यहाँ पर आज हम बात कर रहे हैं कारक की। आज हम कारक को समझेंगे, बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है कारक, बहुत आसानी से चीज़ें इसमें जो है समझ में आ जाएंगी। परीक्षा में दो तीन प्रश्न यहाँ से ज़रूर आते हैं और दो तीन प्रश्न आने का मतलब है पाँच नंबर, सात नंबर, साढ़े सात नंबर के आसपास आपको यहाँ से पक्का मिलने वाला है। और यहाँ एक एक दो दो नंबर पे मेरिट बदलती हैं, सात साढ़े सात नंबर अगर आपका यहाँ से सही हो जाता है कारक से तो बहुत अच्छी बात है। और काफ़ी प्लस पॉइंट में अगर आप आ जाते हैं तो मेरिट में जो है आप जो है काफ़ी अच्छा कर जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, कारक को हम पढ़ते हैं। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यूपीएसआई का केजे बैच शुरू है, इसमें आप जल्द से जल्द ज्वाइन कर लें। और यहाँ पे आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, टारगेटेड क्लासेस हैं जो यूपीएसआई को लेकर तैयार की गई हैं। यहाँ पे टेस्ट सीरीज वगैरह आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी और यहाँ पे हर क्लास की जो है पीडीएफ नोट आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। टेलीग्राम चैनल से आप ज्वाइन जुड़ जाएं और वहाँ पे आपको रोज़ एमसीक्यूज़ जो है वहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं, पूछे जाते हैं। आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल Coaching Junction जाकर आप जो है अगर आप टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना चाहते हैं तो coaching junction app coaching junction search करें टेलीग्राम पर, या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके उससे ज्वाइन कर लें। नंबर ये है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की परेशानी होती है आपको इस साइट पर भी विजिट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज हम कारक। कारक किसको कहते हैं सबसे पहले यह हम समझेंगे, उसके बाद कारक के कितने भेद हैं इन सारी चीज़ों को यहाँ पर हम समझने का प्रयास करेंगे। दोस्तों अगर हम कारक की बात करें तो नाम से ही आपको लग रहा है कारक का क्या मतलब होगा। कारक का अर्थ होगा करने वाला। करने वाला जो कोई भी कार्य कर रहा हो उसको हम क्या बोलते हैं, कारक कहते हैं। लेकिन व्याकरण की दृष्टि से अगर हम बात करें कारक किसको बोलेंगे, तो कारक का अर्थ होगा जो भी उद्देश्य और विधेय के बीच में संबंध स्थापित करेगा। बातें आपको समझ में नहीं आई, मैं आपको फिर से समझाता हूं। ऐसा शब्द जो उद्देश्य और विधेय के बीच में संबंध स्थापित करता है उसी को हम कारक बोलते हैं। अब आपको उद्देश्य पता होगा, उद्देश्य किसको बोलते हैं हम? सब्जेक्ट को उद्देश्य बोलते हैं। अंग्रेजी में सब्जेक्ट कहते हैं, हिंदी में उद्देश्य। जैसे मैंने कहा राम घर जाता है, ऐसे नहीं, इसको लिखता हूं, राम ने खाना खाया। मैंने लिखा राम ने खाना खाया। यहां पर राम क्या है, यह उद्देश्य है, यह सब्जेक्ट है, उद्देश्य। यहां पर राम उद्देश्य है और बाकी चीजें जो हैं यह क्या हो गया, यह हमारा विधेय हो गया, विधेय। और उद्देश्य और विधेय के बीच में जिसने संबंध स्थापित किया यही जो है वह क्या कहलाएगा, कारक कहलाएगा। बात आपको समझ में आ गई होगी। कारक। राम और खाना खाया के मध्य जो है ने शब्द ने संबंध स्थापित किया कि किसने खाना खाया, राम ने खाना खाया। तो यहां पर ने शब्द क्या हो गया, कारक हो गया। अब यह कौन सा कारक है यह हम बाद में समझ लेंगे। आपको कारक समझ में आ गया होगा, कारक किसको बोलते हैं, ठीक है। यहां पर उद्देश्य किसको बोलेंगे हम? उद्देश्य कहते हैं जिसके संबंध में बात की जाए। हम राम के संदर्भ में बात कर रहे हैं तो राम क्या हो गया, उद्देश्य हो गया, और बाकी जो बचता है वह विधेय हो गया। और संबंध स्थापित करने वाले शब्द को हम क्या बोलेंगे, कारक बोलेंगे। बात आपको समझ में आ गई होगी। अब कारक जो चिन्ह होते हैं, ये सारे जो चिन्ह हैं इनको परसर्ग बोलते हैं हम, परसर्ग।
<coughs> जैसे उपसर्ग होता है, उपसर्ग होता है जो किसी भी शब्द के बाद में लगता है। जैसे किसी शब्द के बाद में जो शब्द प्रयुक्त होता है, जो भी वर्ण प्रयुक्त होता है, उसको हम क्या बोलते हैं? उपसर्ग बोलते हैं। उसी तरह से परसर्ग जो है, संज्ञा या सर्वनाम के बाद प्रयुक्त होने वाला शब्द है। एक शब्द प्रयुक्त होता है संज्ञा या सर्वनाम के बाद, उसको हम क्या बोलते हैं? परसर्ग बोलते हैं। ठीक है, परसर्ग चिन्ह बोल, जैसे ने हो गया, के हो गया, के लिए, ये सारे के हो गया, के लिए हो गया, ये सारे शब्द जो हैं वह क्या कहलाते हैं? परसर्ग कहलाते हैं। पर मतलब होता है बाद में, सर्ग मतलब चलना, ठीक है ना। बाद में जो शब्द चले, जो बाद में किसी भी शब्द के किसी भी संज्ञा या सर्वनाम के बाद में जो शब्द प्रयुक्त किया जाएगा वही क्या कहलाएगा? परसर्ग कहलाता है। कारक चिन्हों को हम क्या बोलते हैं? परसर्ग कहते हैं। ये सारी बातें अभी मैं क्लियर कर दूंगा, अभी मैं मोटा मोटी आपको समझा रहा हूँ, एक मोटा मोटी समझ बन जाए फिर मैं परिभाषाएं इनकी लिखवा दूंगा आपको, जिससे चीज़ें और आसानी से क्लियर हो जाएंगी। दो चार उदाहरणों से भी इसको समझ लेंगे अच्छे से हम। तो परसर्ग आपको समझ में आ गया। परसर्ग किसको बोलेंगे हम? परसर्ग जो है, जैसे के हो गया, के लिए हो गया, ने हो गया, ये सारे ये सारे जो हैं वो क्या कहलाते हैं? परसर्ग कहलाते हैं। परसर्ग का अर्थ ही हो गया पर मतलब बाद और सर्ग मतलब प्रयोग होने वाला, तो मतलब बाद में चलने वाला। तो बाद में जो चलाया जाए, बाद में जो लगाया जाए, राम, और राम क्या है यहाँ पर? संज्ञा है, और संज्ञा के बाद में जो शब्द लग गया है, ने लग गया ना संज्ञा के बाद में यहाँ पर, तो यह क्या हो गया? परसर्ग कहलाएगा। बात आपको आसानी से समझ में आ गई होगी। अब हम अगर इसके परिभाषा की बात कर लें कि इसकी परिभाषा क्या होगी, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर कारक। कारक की परिभाषा होगी, मैं पेन चेंज कर लेता हूं, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप का संबंध, जिस रूप का संबंध वाक्य के किसी वाक्य के अन्य जो है भाग के साथ जब होता है तो उसको क्या बोलते हैं हम? कारक बोलते हैं। वाक्य के दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे कारक कहते हैं कहते हैं। यह जो परिभाषा है यह कामता प्रसाद गुरु ने दी है। कामता प्रसाद गुरु हिंदी के पाणिनि कहे जाते हैं। 1920 में इनकी पुस्तक भी आई थी हिंदी व्याकरण के नाम से, जो हिंदी की पहली पुस्तक थी। उसी पुस्तक से परिभाषा ली गई है कि संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप का संबंध वाक्य के दूसरे शब्द से होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, कारक बोलते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि राम ने खाना खाया, राम ने किताब पढ़ी, राम ने गाना गाया। इसमें राम जो है ये क्या है, संज्ञा है या सर्वनाम है? संज्ञा है यहाँ पर ये राम। उसके बाद जो है नए शब्द जो है जो है कारक कहलाएगा, यहाँ पर परसर्ग कहलाएगा। और बाकी शब्दों के साथ जो है उसका संबंध, राम का संबंध बाकी शब्दों के साथ जो है स्थापित हो रहा है वो कारक के द्वारा हो रहा है, ने के द्वारा हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ने क्या हो जाएगा, कारक हो जाएगा, ठीक है ना। बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी पूरी तरीके से। जैसे मैंने कहा, उदाहरण भी लिख लेते हैं। जैसे गीता ने गाना गाया, गीता ने गाना गाया, यहाँ पर गीता संज्ञा है और यह जो है विधेय है, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या हो रहा है, संज्ञा का संबंध इसके साथ बाकी वाक्य के शब्दों के साथ जब हो रहा है, वह संबंध कौन स्थापित कर रहा है, ने कर रहा है। इस परसर्ग के द्वारा यह जो है संबंध स्थापित हो रहा है और यही जो है क्या कहलाएगा, कारक चिन्ह कहलाएगा या कारक कहलाएगा, ठीक है ना। बात आपको समझ में आ गई। परसर्ग को ही हम विभक्ति भी बोलते हैं, ठीक है ना। इन्हीं चिन्हों को हम विभक्ति बोलते हैं, चूंकि विभक्त कर रहे होते हैं ना, विभक्त होते हैं यहाँ पर, संज्ञा सर्वनाम से अलग होते हैं यहाँ पर ये, ठीक है ना। इस वजह से इनको विभक्ति भी बोलते हैं, ठीक है ना। अभी कितनी विभक्तियां होती हैं वो सारी चीजें हम बाद में देख लेंगे, ठीक है ना। अब यह बातें आपको समझ में आ गई होंगी, कारक किसको बोलते हैं, परसर्ग किसको बोलते हैं, विभक्ति क्या है, यह बातें आपको एकदम से क्लियर हो चुकी होंगी। अगर आपको यह नहीं समझ में आया है तो कमेंट में आप एक बार बता दीजिएगा या फिर टेलीग्राम से जुड़ जाइए, वहाँ पर जो भी चीज़ें आपको नहीं समझ में आई होंगी व्यक्तिगत तौर पर मैं आपको वहाँ पर समझा दूंगा ये सारी चीज़ें, ठीक है। तो अब हम कारकों को देख लिया हमने कि कारक हम किसको बोलेंगे। अब हम इसके कितने भेद हैं यह समझ लेते हैं, कारक के कितने भेद हैं। तो अगली जो हेडिंग है हमारी वह क्या है, कारक के भेद। कारक के भेद। वैसे कारक के सिर्फ छह भेद होते हैं संस्कृत में, लेकिन हिंदी में दो और भेद यहाँ पर एक्स्ट्रा जुड़ जाते हैं, संबंध और संबोधन। यह दोनों मिलाकर कुल आठ जो है हिंदी में कारक के भेद हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं इसको, वरना कंफ्यूजन होगा। तो <coughs> चूंकि अच्छा ये नहीं, चूंकि नहीं, ऐसे नहीं लिखते हैं इसको, इसको लिखते हैं संस्कृत में कुल छह कारक होते हैं, परंतु हिंदी में, हिंदी व्याकरण में, हिंदी व्याकरण में क्या होता है कि संबंध कारक, संबंध व संबोधन, ऐसे लिख लेते हैं, व संबोधन, एक मिनट, दो अन्य कारक भी होते हैं। इसलिए हिंदी में कुल आठ कारक होते हैं। हिंदी में, हिंदी में कुल आठ कारक होते हैं। एक एक करके हम आठों को समझ लेंगे, परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और परीक्षा में यहाँ से प्रश्न आते ही आते हैं, निश्चित तौर पे दो तीन प्रश्न तो आते हैं, चाहे जो हो जाए। तो एक एक करके इन सभी को हम समझ लेते हैं। विभक्ति कौन सी होगी, कारक कौन से होंगे, उनके चिन्ह कौन कौन से होंगे, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर समझ लेंगे। कारक चिन्हों को ही हम विभक्ति कहते हैं। संस्कृत में प्रथमा विभक्ति, द्वितीय विभक्ति, कुल मिला के अष्टम विभक्ति तक होती है। आठ विभक्तियां होती हैं चूंकि, तो संस्कृत में वैसे षष्ठी विभक्ति तक होती है, छह विभक्तियां ही होती हैं। वैसे हिंदी में आठ विभक्तियां हो जाएंगी। तो यहाँ पर संबंध और संबोधन हम एक्स्ट्रा यहाँ पर जोड़ देंगे, ठीक है ना। तो ये संबोधन है, ठीक है ना, ओ की मात्रा। तो यहाँ पर ये सारी बातें हमको ध्यान में रखनी है। एक एक करके हम सारे जो है कारक के भेद को समझ लेते हैं। पहला जो है, अच्छा एक सारणी हम बना लेते हैं, ठीक है ना, उससे ये जो है चीज़ें आसानी से आपको पता चल जाएंगी। अब यहाँ पर सबसे पहले लिख लीजिए विभक्ति, एक मिनट, सबसे पहले विभक्ति, फिर कारक और फिर चिन्ह जो उसका है वो। एक मिनट, चिन्ह इसका जो है वह जो है क्या है, इन सारी चीज़ों को एक एक करके हम यहाँ पर देख लेते हैं। आप इस तरह से एक सारणी बना लीजिए। यहाँ पर प्रथमा विभक्ति, प्रथम विभक्ति और कारक कौन सा हो जाएगा, कर्ता। सबसे पहले कर्ता ही होता है ना, कर्ता होगा फिर कर्म होगा, तो इस तरह से सबसे पहला जो होता है वो कर्ता होता है, राम, ठीक है ना, जो कार्य कर रहा हो, ठीक है ना, कर्ता। तो कर्ता के साथ जो भी चिन्ह लगेगा, चिन्ह लगेगा वो क्या हो जाएगा, ने लगेगा, ठीक है ना, ने। अच्छा एक बात और मैं आपको और बता दूं, वर्तनी शुद्धि के हिसाब से चिन्ह ऐसे लिखा जाता है, वो चिन्ह नहीं होता है, चिन्ह होता है। हम लोग क्या प्रायः लिख देते हैं, चिन्ह लिखते समय हम इस तरह से लिख देते हैं, ठीक है ना, लेकिन यह शब्द जो है अशुद्ध है, चिन्ह ऐसे होता है, ना आधा नहीं होता है, हा आधा होता है, ठीक है ना। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर चिन्ह इस तरह से लिखा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर वर्तनी शुद्धि थोड़ा सा यह हम जान लें, हिंदी के छात्र हैं तो इतना तो आपको आना ही चाहिए, ठीक है ना। तो अब मैंने क्या बताया आपको कि प्रथम विभक्ति और कर्ता कारक के लिए कौन सा शब्द प्रयोग होगा, कौन सा चिन्ह प्रयोग होगा यहाँ पर, वह ने प्रयोग होगा ना, कर्ता ने। अभी मैं आपको एक चार पंक्तियों की एक पोइट्री है, उससे भी आप चीज़ों को अच्छे से याद कर पाएंगे कि किस कर्ता के लिए क्या होगा, कर्म के लिए क्या होगा, कौन सा चिन्ह का प्रयोग होगा, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पर भी आसानी से सीख पाएंगे। अभी एक पोइट्री है चार पंक्ति की, उससे आप आसानी से इसको याद कर सकते हैं, ठीक है ना। मैं वो भी अभी लिखवा दूंगा आपके लिए। अब द्वितीय विभक्ति है, द्वितीय विभक्ति। अब ये क्या होता है, कर्ता तो हो गया, कर्म आएगा बाद में, ठीक है ना, कर्म। अब कर्म को हम जो है को से लिखते हैं, ठीक है ना। इसके लिए कौन सा चिन्ह प्रयोग होगा, को का प्रयोग होगा। अभी एक एक करके इसको बहुत अच्छे से समझ लेंगे। अगर यहाँ पे आपको समझ नहीं आ रहा है तो अभी जो है आपको जब हम एक एक करके बात करेंगे इन सब की, वहां पर ये चीज़ें आसानी से क्लियर हो जाएंगी और अच्छे से, ठीक है ना। अब कर्ता का जो चिन्ह है वो क्या है, ने है, और कर्म का जो चिन्ह है वह को है। जैसे किसी कार्य को किया, कर्म को किया, वह को शब्द का प्रयोग ना। जैसे राम ने खाना को खाया, ठीक है ना? किसको खाने की बात हो रही है? खाने को खाने की यहाँ पर। तो क्या हो जाए, कर्म के लिए कौन सा प्रयोग होगा? चिन्ह कौन सा चिन्ह प्रयोग होगा? को जो है यहाँ पर प्रयोग होगा, ठीक है ना? यह बात आपको समझ में आ रही होगी। अब जो है तृतीया विभक्ति जो है, तृतीय विभक्ति, ठीक है ना? कर्ता ने कर्म को करण से, ठीक है ना? करण यहाँ पर क्या होगा? से हो जाएगा या तो द्वारा। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। यहाँ फिर फिर चतुर्थ आएगा, चतुर्थ विभक्ति, यह क्या होगा? संप्रदान, मतलब क्या होता है? देने वाला, ठीक है ना? यहाँ पर देने वाले की बात हो रही है या फिर देना, ठीक है ना? तो प्रदान करना, तो यहाँ पर कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, के लिए या को, ठीक है ना? अब पंचमी विभक्ति, अगर हम पंचमी विभक्ति की बात करें तो वह क्या हो जाएगा हमारा? पंचमी अपादान। अपादान मतलब क्या? यहाँ पर अलग होने की बात जब की जाएगी, ठीक है ना? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? अपादान, तो से हो जाएगा, ठीक है ना? अब यहाँ पर इस से और इस वाले से में अंतर है। इसका अर्थ जो है से मतलब क्या? द्वारा से लिया जाएगा, इसका तात्पर्य से। और जब यहाँ अलग होने की बात की जाएगी तो वहाँ पर क्या होगा? अपादान होगा। अलग होने का जहाँ भाव होगा वहाँ पर ये से होगा और उसके लिए अपादान कारक होगा, ठीक है ना? इस बात का ध्यान रखना है। अभी एक बार हम इसको देख रहे हैं, लिख रहे हैं, बाद में भी हम एक एक करके समझेंगे, वहाँ और अच्छे से यह क्लियर हो जाएगा आपका, ठीक है ना? तो यहाँ पर लाइन थोड़ी मैं और बड़ी खींच लेता हूँ। अब हमारा क्या है? षष्ठी विभक्ति। षष्ठी विभक्ति हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर? षष्ठी विभक्ति संबंध। और संबंध की बात होगी तो का, के, की, इन सब चीजें शब्दों का प्रयोग होगा यहाँ पर, ठीक है ना? का, अरे, की, के, इन सारे शब्दों का यहाँ पर प्रयोग हुआ, ठीक है ना? यहाँ पर राम का सीता से संबंध, कृष्ण का अर्जुन से संबंध, तो यहाँ पर का शब्द का प्रयोग होगा, की शब्द का प्रयोग होगा, ऐसे शब्दों का प्रयोग होगा यहाँ पर, ठीक है ना? षष्ठमी विभक्ति यह होता है, ठीक है ना? विभक्ति कौन सी हो जाती है? षष्ठी विभक्ति हो जाती है, ठीक है ना? यह बात आपको समझ में आ रही होगी। अब सप्तमी विभक्ति क्या हो जाएगा?
सप्तमी विभक्ति, सप्तमी विभक्ति हमारा क्या हो जाएगा? अधिकरण। एक मिनट, अधिकरण। इसके लिए जो कारक चिन्ह है वह क्या हो जाएगा? पर, यानी कि किसी के ऊपर, ठीक है ना, या में हो जाएगा, ठीक है ना, यह सारे हो जाएंगे। अब अष्टमी विभक्ति, अष्टमी विभक्ति की अगर हम बात कर लें तो क्या हो जाएगा? संबोधन, संबोधन हो जाएगा। और संबोधन जैसे हो गया हे, ओ हो, ओह, अरे, ये सारे जो शब्द होते हैं वह संबोधन में प्रयोग होते हैं, ठीक है ना। तो ये सारा क्या हो जाएगा? हो, जैसे यहाँ पर हो लिख लें, तो ये सारे जो शब्द हैं वो क्या हो जाएंगे? हमारे संबोधन हो जाएंगे, ठीक है ना। तो प्रथमा विभक्ति कौन सा कारक होता है? कर्ता कारक होता है। इसके लिए ने शब्द का प्रयोग होगा, ने चिन्ह का प्रयोग होगा, चिन्ह का प्रयोग होगा। द्वितीय विभक्ति कर्म कारक होता है, इसके लिए को का प्रयोग होगा। इसी तरह से तृतीया के लिए से, और उस से का जो सेंस है, उस से का जो भाव निकलेगा वह द्वारा से निकलेगा, ठीक है ना। जैसे पेड़ से, ठीक है ना, जब पेड़ से, तो पेड़ से आपको क्या प्राप्त होता है? मान लिया आ, ऐसे नहीं, ऐसे कहते हैं कि आ, जैसे मैंने कहा गाय से दूध प्राप्त होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर से क्या है? गाय के द्वारा दूध प्राप्त होता है ना, गाय से ही तो दूध हमको प्राप्त होता है। तो यहाँ पर से का अर्थ क्या हुआ? यहाँ पर द्वारा, ठीक है ना। यहाँ पर भाव जो निकलेगा से का वह द्वारा होगा, ठीक है ना। और संप्रदान में क्या, संप्रदान में क्या होगा? के लिए या फिर को का प्रयोग होगा। अपादान में क्या होता है ना, यहाँ पर जब बिछो बिछड़ना होता है, जब अलग होने की बात होगी ना, जैसे पेड़ से टूटना, तो यहाँ पर कुछ टूट रहा है, यहाँ पर अलग होने की बात हो रही है ना, यहाँ से अलग होना, द्वारा तो नहीं है ना, पेड़ द्वारा टूटना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर से का प्रयोग होगा, उसका भाव क्या होगा? अलग होने का भाव होगा, ठीक है ना। उसी तरह संबंध में का, की, के का प्रयोग होगा आदि शब्दों का भी देखेंगे उसको और अलग से हम। अधिकरण में पर और में का प्रयोग होगा, संबोधन में क्या होगा? हे, अरे, हो, ये सारे शब्दों का प्रयोग होगा, ठीक है ना। तो यह चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अच्छा, इसके लिए एक कविता भी है चार पंक्तियों की, जिससे आप इसको याद कर सकते हैं बहुत आसानी से। वह एक कविता है, कर्ता ने फिर कर्म को और करण से जान, संप्रदान को के लिए अपादान से मान। काके की संबंध में पर अधिकरण समान, संबोधन हो हे अरे, कारक वही कारक की पहचान, ठीक है ना। यह एक कविता है, इसको हम लिख लेते हैं एक बार, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाएगा चीजें, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, कर्ता ने फिर कर्म को, कर्ता ने फिर कर्म को, कर्ता ने फिर कर्म को और करण से जान, और करण से जान। कर्ता ने फिर कर्म को और करण से जान, यानी कर्ता के लिए कौन सा शब्द प्रयोग होगा? कर्ता के लिए ने का प्रयोग होगा, यहाँ पर ने का प्रयोग होगा। फिर कर्म को, कर्म के लिए क्या प्रयोग होगा? यहाँ पर को प्रयोग होगा। और करण के लिए क्या प्रयोग होगा? से प्रयोग होगा। बात आपको समझ में आ रही है ना? कर्ता ने फिर कर्म को और करण से जान, यहाँ आपको कर्ता के लिए ने, कर्म को को और करण से, करण के लिए क्या प्रयोग होगा? यहाँ पर से प्रयोग होगा, ठीक है ना। संप्रदान को के लिए और अपादान से मान। संप्रदान को के लिए अपादान से मान। तो यहाँ पर क्या हो रहा है? संप्रदान में क्या हो रहा है? यहाँ पर आपका संप्रदान में को या के लिए का प्रयोग, ठीक है ना। और अपादान में क्या हो रहा है? यहाँ पर से का प्रयोग, और यहाँ से क्या है? अलग होने के भाव में यहाँ पर प्रयोग हो रहा है। यह बात आपको समझ में आ रही है ना। कर्ता ने फिर कर्म को और करण से जान, संप्रदान को के लिए अपादान से मान, ठीक है ना। तो यहाँ पर यह बात आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। का के की संबंध में, का के की संबंध में, संबंध में, का के की संबंध में पर अधिकरण समान, पर अधिकरण समान। का के की संबंध में पर अधिकरण समान, मतलब संबंध कारक में क्या होगा? का के की का प्रयोग होगा, ठीक है ना। यहाँ पर का का प्रयोग, के का प्रयोग और की का प्रयोग किसके लिए होगा? संबंध कारक के लिए होगा। और पर या में का प्रयोग अधिकरण के लिए यहाँ पर होगा, ठीक है ना। यह बात आपको समझ में आ रही होगी। अब हम अगली जो हमारी पंक्ति है, एक मिनट, अगली जो हमारी पंक्ति है वह है संबोधन हो, संबोधन हे हो अरे, संबोधन हे हो अरे कारक की पहचान।
बात आपको समझ में आई ना? यहाँ पर एक ग्रंथ लिखा गया था, उस ग्रंथ में ऐसे ऐसे कवित लिख, कविताएँ लिखी गई थी छोटे छोटे अलंकारों के लिए, रसों के लिए, जिससे चीज़ें और आसानी से याद हो जाएं। जो आ, कम पढ़े लिखे लोग हैं उनको इन गीतों के माध्यम से चीज़ों को याद कराया जा सके या फिर आसानी से परिभाषाओं को याद कराया जा सके, उसके लिए ऐसे जो है उसमें कविताएँ लिख दी गई थी। तो वहीं से लिया गया है ये कविता, ठीक है ना। तो बहुत पुराना ग्रंथ है, मुझे रचनाकार का भी ठीक से नाम नहीं याद आ रहा है वो किसने लिखी है। किसी आदिकाल में के आसपास यह जो है व्याकरण की जब किताबें लिखी जा रही थी तो उसी के आसपास यह लिखा गया होगा। तो मुझे याद नहीं आ रहा, चूँकि वो सन नहीं याद आ रहा है और वो लेखक भी नहीं याद आ रहा, रचनाकार नहीं याद आ रहा है। मैं आपको बता दूंगा किसी दूसरी क्लास में वो सारी बातें। तो वहाँ से ये सारी चीज़ें ली गई हैं, ठीक है ना। वहाँ जो कम पढ़े लिखे लोग होते थे या फिर किसी को आसानी से समझाना हुआ तो ऐसे कविताओं के माध्यम से चीज़ें समझा दी गई हैं वहाँ पर, ठीक है ना। तो यह हो गया कर्ता ने फिर कर्म को और करण से जान, संप्रदान को के लिए अपादान से मान, काके की संबंध में पर अधिकरण समान, संबोधन होए अरे कारक की पहचान, ठीक है ना, कारक की पहचान, ठीक है ना। तो ये बातें कारक की पहचान हो गई, ये आठों कारक आपके यहाँ पर लिख दिए गए हैं, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, एक एक करके देख लेना है इन सभी को। चलिए सबसे पहला हेडिंग डालिए, हेडिंग डालते हैं हम लोग कर्ता कारक। पहला है कर्ता कारक, ठीक है ना। कर्ता कारक किसको बोलेंगे? जहां पर जिसके द्वारा कार्य किया जा रहा हो, ठीक है ना। जिसके द्वारा कार्य किया जा रहा होगा वह कर्ता होगा और उसके लिए प्रयुक्त होने वाले शब्द को हम क्या बोलेंगे? कर्ता कारक बोलेंगे, कर्ता चिन्ह बोलेंगे, ठीक है ना। कर्ता के लिए कारक चिन्ह बोलेंगे, ठीक है ना। तो यहाँ क्या हो जाएगा, वाक्य में क्रिया को करने वाला करने वाला क्या कहलाता है? कर्ता कारक कहलाता है, ठीक है ना। जैसे उदाहरण भी अगर लिख लें इसका, तो इसका क्या उदाहरण हो जाएगा? विवेक पढ़ता है, ठीक है ना, विवेक पढ़ता है। तो यहाँ पर विवेक के द्वारा क्या किया जा रहा है? पढ़ा जा रहा है। तो विवेक क्या है यहाँ पर? कर्ता कारक है, ठीक है ना। और इसके लिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ पर क्या हो रहा है, विवेक पढ़ता है। यहाँ पर विवेक के पढ़ने की बात की जा रही है, तो विवेक यहाँ पर क्या हो जाएगा? कर्ता हो जाएगा।
लेकिन जब इसी कर्ता की बात हम भूतकाल के लिए करेंगे ना, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, विवेक पढ़ता है, यहाँ तो भूतकाल की बात नहीं ना हो रही है, यहाँ पर भूतकाल नहीं ना है ये, लेकिन विवेक ने पढ़ाई करी, विवेक ने पढ़ाई की। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, जैसे ही विवेक को, कर्ता को मैंने भूतकाल में रखा, यहाँ पर क्या हो जाए, कर्ता जैसे ही यहाँ पर किसमें आया, भूतकाल में आया, यहाँ पर क्या हो जाए, कारक चिन्ह का प्रयोग तुरंत जो है यहाँ पर क्या हो जाएगा, कारक चिन्ह का प्रयोग, चिन्ह का प्रयोग यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है ना। यह बात आपको समझ में आ रही ना। यहाँ पर कर्ता कारक में जो है चिन्ह का प्रयोग कब होगा, जब यह भूतकाल की बात की जाएगी। हाँ, यहाँ पर भूतकाल जैसे आएगा, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा था, यहाँ चूंकि भूतकाल नहीं था तो यहाँ पर कर्ता जो है कारक का चिन्ह नहीं लगा हुआ था। जैसे यह भूतकाल में हुआ वहां पर क्या हो गया, यहाँ पर ने का प्रयोग हो गया। कर्ता के लिए जो चिन्ह है वो क्या है, ने है, तो यहाँ पर ने का प्रयोग हो गया। बात आपको समझ में आ रही। यहाँ पर मैं एक बार फिर से बता देता हूँ आपको, यहाँ पर हो क्या रहा है कि विवेक पढ़ता है, विवेक करता है यहाँ पर, लेकिन पढ़ता है चूंकि यह भूतकाल में नहीं है और ने का प्रयोग करने के लिए आपको भूतकाल में ले जाना होगा इसको। तो विवेक ने पढ़ाई की, यह भूतकाल का वाक्य हो गया। और यहाँ पर अब ऐसा नहीं कर सकते कि विवेक पढ़ाई की, अब यहाँ पर आपको ने लगाना ही पड़ेगा, ठीक है ना। और यही ने क्या हो जाएगा, आपका परसर्ग हो जाएगा या तो कारक चिन्ह चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना। बात आपको समझ में आ रही होगी। तो कर्ता कारक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। जहां पर भी ने आपको दिखे आप बता देना, आपको बता देना। परीक्षा में ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। यहाँ पर पूछ लिया जाएगा, एक वाक्य दे दिया जाएगा और पूछ लिया जाएगा इसमें कर्ता कारक कौन सा है, कर्ता का चिन्ह कौन सा है। तो आपको बस ऐसे ही ने और की ऐसे दो तीन और शब्द दे दिए, शब्द और दे दिए जाएंगे, उसमें से आपको पूछना होगा इसमें से कौन सा है, तो आपको आसानी से टिक लगा देना है। जो ने है वह क्या है, कर्ता कारक है, ठीक है ना। अब जो अगला है उसको हम देख लेते हैं। अगला जो है दूसरा नंबर वह है कर्म कारक। इसकी परिभाषा हम देख लेते हैं। तो परिभाषा हमारी क्या हो जाएगी कि क्रिया का प्रभाव, क्रिया का प्रभाव जिस वस्तु पर पड़ता है, वस्तु पर पड़ता, अभी मैं इसको समझाता हूं अच्छे से, है, उसे कर्म कारक कहते हैं।
ठीक है, अब यहाँ पर जैसे मैंने बात करी कि राम ने रावण को मारा, यहाँ पर मारना क्या है? क्रिया है। यह क्या है? यह क्रिया है। और यहाँ पर कर्ता कौन है? राम है। और किसको मार रहे हैं? रावण को मार रहे हैं ना। तो क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? रावण पर पड़ रहा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर के का प्रयोग, को का प्रयोग हुआ। किसको मारा? रावण को मारा। तो क्रिया और यहाँ पर किसको मारने की बात हो रही है, इसके बीच में जो भी चिन्ह लगेगा वह क्या हो जाएगा? कर्म कारक हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो जाएगा? कर्म कारक हो जाएगा को। राम कर्ता हो गए और मारना क्रिया हो गया, रावण क्या हो जाएगा? हमारा कर्म है, यह कर्म है। और कर्म और क्रिया के मध्य जो भी संबंध वाले चिन्ह होंगे, जो भी संबंध वाला शब्द होगा, वह क्या कहलाएगा? हमारा कर्म कारक कहलाएगा, ठीक है ना। कारक चिन्ह कौन सा हो जाएगा? को हो जाएगा, ठीक है ना। बात आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। कर्म के लिए को का प्रयोग हुआ यहाँ पर, तो यह हो गया हमारा। एक बार और मैं अच्छे से समझा देता हूँ इसको। जैसे यहाँ पे राम ने रावण को मारा मैंने कहा, तो यहाँ पर क्या हो रहा है? राम हमारे कर्ता हो गए। राम ने वह काम किया है ना, वह कार्य किया राम ने। और यहाँ पर रावण क्या है? कर्म है, जिस पर इसका प्रभाव पड़ रहा है। क्रिया का प्रभाव किस पर पड़ रहा है? रावण पर पड़ रहा है ना। राम ने जब मारा तो किसको मारा? किस पर इस मारने का प्रभाव किस पर पड़ा? रावण पर पड़ा। जैसे मैंने कहा कि विवेक ने पुस्तक पढ़ी, विवेक ने पुस्तक को पढ़ा, तो यहाँ पर पढ़ने की का कार्य किसके साथ हो रहा है? पुस्तक के साथ हो रहा है ना। और कौन पढ़ रहा है? विवेक पढ़ रहा है। तो यहाँ पर पुस्तक क्या हो जाएगा? कर्म हो जाएगा कि पुस्तक को पढ़ा जा रहा है, ठीक है ना। और यहाँ पर पढ़ना क्या हो जाएगा? क्रिया हो जाएगा। लेकिन कर्म और क्रिया के मध्य कौन संबंध स्थापित कर रहा है? को स्थापित कर रहा है, ठीक है ना। वह कारक चिन्ह कौन सा लग रहा है? यहाँ पर को लग रहा है, वहां पर भी कारक चिन्ह, जैसे यहाँ पर को लग रहा है कारक चिन्ह ना, वैसे वहां पर भी को लगेगा। और यही क्या हो जाएगा? परसर्ग हो जाएगा और यही कारक चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना। कर्म कारक इसी को कहते हैं। बात आपको समझ में आ गई होगी। चलिए, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। और यहाँ पर ने क्या हो जाएगा? यहाँ पर कर्ता कारक हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर कर्ता कारक का चिन्ह क्या हो जाएगा हमारा? यहाँ पर ने हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पर कर्ता है और कर्ता के बाद जो भी चिन्ह का प्रयोग हुआ वह क्या हो जाएगा? जो है कर्ता कारक हो जाएगा, कर्ता कारक का चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर प्रथमा विभक्ति और कर्म के बाद जो भी चिन्ह का प्रयोग होगा वह क्या हो जाएगा? कर्म कारक का चिन्ह चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना, को, ठीक है ना। यह बात आसानी से समझ में आ रही होगी, इसमें कुछ डीप जाके ऐसा समझाने का है नहीं। तो ऐसे प्रश्न बहुत सिंपल से आते हैं, आपको यहाँ से हो भी जाएंगे वो सारे प्रश्न, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने अगले कारक पर। अगला है करण कारक।
करण कारक किसको कहते हैं, हम इसको समझ लेते हैं। क्या हो जाएगा, कर्ता जिसकी सहायता से कार्य करता है। उसे करण कारक कहते हैं। एक मिनट, उसे करण कारक कहते हैं। और इसके लिए प्रयुक्त होने वाले जो पर प्रयुक्त होने वाला चिन्ह है उसको क्या बोलेंगे, से या द्वारा, ठीक है ना। तो यहाँ पर कर्ता जिसकी सहायता से कार्य करता है उसे हम क्या बोलते हैं, करण कारक कहते हैं। जैसे मैं पेन से लिख रहा हूं, मैं पेन से लिखता हूं, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है, मैं पेन से लिखता हूं, या फिर आ, मेरे द्वारा आ, आ, मैं, मैं जो है यहाँ पर क्या हो रहा है, पेन द्वारा लिखता हूँ, ठीक है ना। एक दूसरा उदाहरण मैं ले लेता हूँ यहाँ पर, चूंकि वाक्य लंबा हो जाएगा इस वजह से एक दूसरा उदाहरण ले लेता हूँ। कोई गणेश कार से गया, गणेश कार से गया, यहाँ पर गणेश क्या है, कर्ता है, ठीक है ना। गणेश कर्ता है और यह जो है किसकी सहायता से कार्य कर रहे हैं, यहाँ पर कार की सहायता से ना। यहाँ पर कार, कार क्या हो रहा है, करण हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर जो भी कारक चिन्ह चिन्ह प्रयोग हो रहा है वह क्या हो जाएगा, से हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर से का प्रयोग हो रहा है, कारक चिन्ह चिन्ह ही है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। और कारक के लिए कौन सा चिन्ह प्रयोग होगा, करण कारक के लिए कौन सा चिन्ह प्रयोग होगा, करण कारक के लिए हमारा यहाँ पर से का प्रयोग होगा या फिर द्वारा, कार के द्वारा गया या फिर कार से गया ना, तो यहाँ पर से द्वारा दोनों का सेंस बन रहा है, ठीक है। दोनों का भाव यहाँ पर आपको दिखेगा, ठीक है ना। गणेश कार से गया, यानी कि कार की सहायता से यहाँ पर कार्य हो रहा है। कर्ता किसकी सहायता से कार्य कर रहा है, कार की सहायता से कार्य कर रहा है। जैसे मैं पेन से लिखता हूँ तो कार्य किसके द्वारा हो रहा है, पेन की सहायता से हो रहा है ना। करण क्या हो गया यहाँ पर, पेन हो गया। और यहाँ पर जो है से शब्द का प्रयोग होगा यहाँ पर किसके लिए, यहाँ पर करण कारक के लिए, ठीक है ना। तो बात आपको अच्छे से यह भी समझ में आ गई होगी। अब अगला कारक होता है, जल्दी जल्दी इन सभी कारकों को समझ लेना है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, तो इसमें कुछ दिमाग लगाना नहीं है। चौथे नंबर पर हमारा क्या हो जाएगा, संप्रदान।
कारक। संप्रदान का वैसे जो अर्थ होता है वह क्या होता है? देना, ठीक है ना, देना इसका अर्थ होता है प्रदान करना, ठीक है ना, देना। तो यहाँ पर संप्रदान कारक क्या हो जाएगा उसको हम देख लेते हैं, इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी। जिसके लिए कार्य को किया जाए, जिसके लिए कार्य को किया जाए, ठीक है ना, उसे संप्रदान कारक कहते हैं। बात आपको समझ में आ रही है ना, जिसके लिए कार्य किया जाए उसको क्या बोलेंगे? संप्रदान कारक बोलेंगे। जैसे जैसे मैंने लिखा कि हनुमान जी लक्ष्मण के लिए संजीवनी लाए, ठीक है ना। यहाँ पर क्या हो रहा है कि हनु, हनुमान जी किसके लिए लेकर आए यहाँ पर? लक्ष्मण के लिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर किसके लिए कार्य हो रहा है? लक्ष्मण के लिए यहाँ पर कार्य हो रहा है ना। तो बात आपको समझ में आ रही है, यहाँ पर के लिए विभक्ति का प्रयोग हुआ यहाँ पर उसके लिए, जिसके लिए कार्य हो रहा है यहाँ पर उसके लिए के लिए विभक्ति का प्रयोग होगा, संप्रदान कारक हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है ना। तो यहाँ पर हनुमान जी किसके लिए ला रहे हैं? लक्ष्मण के लिए ला रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हमने परिभाषा में देखा था, जिसके लिए कार्य किया जाए, तो लक्ष्मण के लिए यहाँ पर कार्य किया गया ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? संप्रदान कारक हो जाएगा और उसका कारक चिन्ह क्या हो जाएगा, चिन्ह क्या हो जाएगा? के लिए हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ पर के लिए लगा भी है, ठीक है ना। आपको समझ में आ गया होगा बहुत आसानी से है बात। अब जैसे एक और इसमें होता है के लिए या फिर को, ठीक है ना, दो होते हैं ना, के लिए या को। यहाँ पर तो आपने के लिए देख लिया, हनुमान जी लक्ष्मण के लिए संजी, संजीवनी लाए, और यहाँ पर को के लिए हम देख जैसे एक शब्द वाक्य लिखता हूं कि दिनेश दिनेश खेलने को गया। यहाँ पर दिनेश कहाँ जा रहा है? खेलने के लिए जा रहा है ना, को, यहाँ पर को का भी प्रयोग हो रहा है, ठीक है ना। तो ऐसे शब्दों में जब वाक्यों में प्रयोग होगा तो आप आसानी से समझ सकते हैं संप्रदान कारक का चिन्ह कौन सा है, यहाँ पर कौन सी विभक्ति है, को विभक्ति है और के विभक्ति है, वो किसके लिए होगी? संप्रदान कारक के लिए। बहुत आसानी से बातें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है ना। अब जो है अगला विभक्ति हमारा क्या है उसको समझ लेते हैं। पांचवें नंबर पर हमारा क्या हो जाएगा, अपादान कारक। अपादान का मतलब ही होता है कि अलग होना। हमें शब्दों का अगर अर्थ पता है तो हम बहुत आसानी से चीज़ें और कर पाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर शब्दों का भी अर्थ हम जानते हुए चल रहे हैं। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर जब अलग होने का भाव आएगा ना तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, अपादान कारक हो जाएगा, ठीक है ना, जहाँ पर भी अलग होने का भाव आ रहा होगा। तो संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जिसमें जिसमें क्या हो रहा हो, किसी वस्तु का अलग होना, जिसमें किसी वस्तु का अलग होना पाया जाए, ठीक है ना, उसे हम क्या बोलेंगे, अपादान कारक बोलेंगे। जैसे मैंने कहा कि आ, जैसे मैंने कहा कि पेड़ से आम गिरा, पेड़ से आम गिरा, यहाँ पर पेड़ से आम के अलग होने की बात की जा रही है ना, यहाँ पर से का प्रयोग होगा, यहाँ पर से विभक्ति का प्रयोग होगा, यहाँ पर कारक चिन्ह कौन सा हो जाएगा, से हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर अलग होने का भाव हो रहा है, पेड़ और आम के अलग होने का भाव हो रहा है, ठीक है ना। अभी पीछे हमने क्या देखा था, यहाँ पर से का प्रयोग क्या हो रहा था, कहाँ पर देखा हमने, यहाँ पर से का प्रयोग हो रहा था, यहाँ पर किस लिए कि यहाँ पर उसकी सहायता से द्वारा यहाँ पर भाव आ रहा था ना, इस से का भाव जो है वह द्वारा की कार के द्वारा कार्य हो रहा है, ठीक है ना, कार्य कार से कार्य हो रहा है यहाँ पर, उसके अलग अलग होने का सेंस यहाँ पर नहीं था, अलग होने का भाव नहीं था इससे से, ठीक है ना, यहाँ भ्रमित नहीं होना है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, इस से का प्रयोग जो है अलग होने के लिए हो रहा है, यहाँ पर भाव क्या हो रहा है, अलग होने का भाव यहाँ पर आ रहा है। तो बात आपको समझ में आ रही होगी, पेड़ से आम गिरा, पेड़ से अलग होने का बात हो रहा है ना, पेड़ से अलग होने की बात हो रही है आम के, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अपादान कारक हो जाएगा। और ये विभक्ति कौन सी हो जाएगी, पंचमी विभक्ति, और यहाँ पर से क्या हो जाएगा, अपादान कारक चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना, अपादान का कारक चिन्ह हो जाएगा, ठीक है ना। बात आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। जैसे और भी इसके बहुत सारे, जहाँ पर भी अलग होने की बात होगी, और उदाहरण लेकर क्या ही करेंगे, जहाँ पर भी अलग होने की बात होगी तुरंत आप कह देंगे अपादान कारक, ठीक है ना। अलग होने का भाव आते ही आप बोल देंगे, ठीक है ना। कोई पेड़ से गिर रहा है, किसी का हाथ टूट जा रहा है, टूट के अलग हो गया, किसी का जैसे आ, किसी रा, रावण का गला कट के अलग हो गया, यहाँ पर भी अपादान कारक हो जाएगा, ठीक है ना। धड़ से अलग हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पर कुछ भी अलग हो रहा होगा, टूट रहा होगा, बिखर रहा होगा, तो वह क्या हो जाएगा? अपादान कारक। बस सीधी सी बात है, यहाँ पर अलग होना, अपादान का अर्थ ही होता है अलग होना, तो यहाँ पर अलग हो रहा होगा, ठीक है ना। अब हम चलते हैं अपने अगले कारक पर। छठे नंबर पे हमको क्या देखना है? संबंध कारक। यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी? संबंध से आपको समझ में आ रहा है, जहां पर संबंध स्थापित हो रहा होगा तो क्या हो जाएगा? संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से, संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से क्या हो रहा होगा, किसी एक वस्तु का दूसरी वस्तु से संबंध स्थापित हो रहा हो, संबंध स्थापित हो रहा हो, उसे क्या बोलेंगे हम? संबंध कारक बोलेंगे। संबंध कारक कहते हैं, ठीक है ना। जैसे मैंने क्या बोला यहाँ पर, यहाँ पर जहां पर भी संबंध की बात होगी वहां क्या हो जाएगा? संबंध कारक हो जाएगा। और इसके लिए जो कारक चिन्ह है वो क्या है, जो विभक्ति है वह क्या है, यहाँ पर के हो गया, का हो गया, की हो गया, ये सारे जो है संबंध के ही तो है ना। जैसे राम का सीता से संबंध, राम का सीता, तो यहाँ पर का जो है राम और सीता के बीच में का शब्द का प्रयोग हो रहा है ना, तो यहाँ पर संबंध बता रहा है राम का सीता, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको यह बात समझ में आ गई होगी। उदाहरण ले लेते हैं इसका हम। मैंने लिखा कि यह अमर की कार है, तो यहाँ पर अमर और उसके कार के बीच में संबंध स्थापित होने की बात हो रही ना, तो यहाँ पर कौन सा कारक चिन्ह प्रयोग हो रहा है, यहाँ पर कौन सी विभक्ति प्रयोग हो रही है, संबंध कारक की विभक्ति ना, और छठ षष्ठी विभक्ति, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या हो रहा है यहाँ पर? संबंध कारक चयन का प्रयोग हो रहा है, षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हो रहा है और इन दोनों के बीच में संबंध स्थापित होने की बात हो रही है। बात आपको समझ में आ गया ना? तो ऐसे प्रश्न अगर आ जाए कि अमर, यह अमर की कार है में कौन सा कारक है, तो संबंध कारक है। आपको बात समझ में आ गई, षष्ठी विभक्ति है, यह भी आपको समझ में आ गया, ठीक है ना। इसमें कोई भी समस्या की बात नहीं है। तो की का प्रयोग होगा, के का प्रयोग होगा, का का प्रयोग होगा, तो ऐसे ऐसे शब्दों का प्रयोग होगा बीच में, ऐसे ऐसे संबंध चिन्हों का, चिन्हों का प्रयोग होगा यहाँ पर। <coughs> तो आपको आसानी से समझ आना है, ठीक है ना। एक और उदाहरण देख लें, जैसे कार की बात हो रही है तो कार ही देख लें। कार का रंग सफेद है, यहाँ पर कार का रंग के साथ संबंध हो रहा है ना, कार का और रंग का संबंध स्थापित करने की बात की जा रही है, तो यहाँ पर कौन सा चिन्ह प्रयोग होगा? का प्रयोग हो गया, ठीक है ना। यह कारक चिन्ह कौन सा है यहाँ पर? का हो गया। षष्ठी विभक्ति का चिन्ह यहाँ पर हो गया, षष्ठी विभक्ति प्रयोग हो गया। और षष्ठी विभक्ति क्या है? का है। का है, की है, के है, ये सारे जो हैं षष्ठी विभक्ति हैं। तो बात आपको बहुत आसानी से क्लियर हो गई होगी। परीक्षा में ऐसे ही प्रश्न आ जाए कि यहाँ पर कार का रंग सफेद है में संबंध कारक का जो चिन्ह है वह कौन सा है, तो आपको सीधा बता देना है का यहाँ पर क्या है, संबंध कारक का चिन्ह है, ठीक है ना। बहुत आसानी से समझ में आ गया। अब अगला हम समझ लेते हैं हमारा सातवां, सप्तमी विभक्ति जो है हमारा सातवां जो है हमारा कौन सा कारक है, आ, हम इसको देख लेते हैं। अधिकरण कारक। अधिकरण कारक की परिभाषा क्या हो जाएगी हमारी? संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जिसमें, जिससे क्रिया या आधार का बोध होता हो, आधार का बोध होता है, ठीक है ना। उसे क्या बोलते हैं? अधिकरण कारक बोलते हैं। देखिए अधिकरण का अर्थ ही होता है आधार, ठीक है ना। और आधार दो तरह के हो सकते हैं, एक आंतरिक आधार हो सकता है, एक बाह्य आधार हो सकता है। जैसे मेज पर पुस्तक रखी हुई है तो यहाँ पर बाह्य हो गया, ठीक है ना। तो बात आपको समझ रहे हैं, यहाँ पर मेज पर पुस्तक रखने की बात हो रही है, लेकिन कमरे में बिल्ली है तो यहाँ पर आंतरिक आधार हो गया ना, अंदर बैठी हुई है बिल्ली, कमरे पर बिल्ली नहीं है, कमरे के अंदर बिल्ली है। में और पर दोनों शब्दों का यहाँ पर प्रयोग होगा इसके लिए विभक्ति का, ठीक है ना। तो यहाँ पर बात आपको समझ में आ रही होगी, यहाँ पर क्या हो रहा है, आधार की बात हो रही है, ठीक है ना। और वह आधार आंतरिक रूप से हो सकता है या तो बाह्य रूप से हो सकता है। जैसे मैंने कहा मेज पर पुस्तक रखी हुई है, मेज पर पुस्तक है, मेज पर पुस्तक है, ऐसे लिखते हैं। तो यहाँ पर मेज पर क्या है, पुस्तक है। यहाँ पर यहाँ पर पर का प्रयोग हो रहा है, मेज और पुस्तक के बीच में यहाँ पर आधार की बात हो रही है ना। तो पुस्तक का आधार क्या है, मेज है, ठीक है ना। बात आपको समझ में है ना। मेज क्या है, पुस्तक का आधार है और बाह्य आधार है, इसलिए यहाँ पर पर का प्रयोग हुआ है, अधिकरण कारक यहाँ पर, ठीक है ना। तो कारक चिन्ह कौन सा है यहाँ पर, पर है। बात आपको समझ में आ गई। जैसे मैंने कहा कि कमरे में बिल्ली है, यहाँ पर आधार क्या है, यहाँ पर में है, ठीक है ना। बिल्ली का आधार क्या है, यहाँ पर कमरा है, ठीक है ना। तो यहाँ पर चूंकि आंतरिक आधार है इसलिए यहाँ पर में का प्रयोग हुआ, में कारक चिन्ह का प्रयोग हुआ, में विभक्ति का प्रयोग हुआ, यह सप्तमी विभक्ति है, में और पर, ठीक है ना। बात आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी इससे। अब हम देखते हैं अपना अगला जो हमारा कारक बचता है वह क्या है। यह कौन सा था हमारा, यह सातवां था। और आठवां और अंतिम हम देख लेते हैं जो हमारा बचता है वह क्या हो जाता है, संबोधन। संबोधन, ठीक है ना। तो यहां पर क्या होगा, इसकी परिभाषा क्या हो जाएगी, संज्ञा के जिस रूप से किसी को, एक मिनट, संज्ञा के जिस रूप से किसी को संबोधित किया जाए या फिर संबोधन जिसको पुकारा जाए, ठीक है ना, किसी को पुकारने का बोध होता हो, बोध, या फिर ऐसे लिखें किसी को पुकारने का संकेत मिलता हो, ऐसे ज़्यादा उचित रहेगा, ठीक है ना। पुकारने का संकेत मिलता है उसे संबोधन कारक कहते हैं। संबोधन कारक कहते हैं, ठीक है ना। यह बात आपको समझ में आ रही है। अब क्या होगा, जैसे मैंने कहा कि हे भगवान, हे भगवान बचा लो, बचा लो, ठीक है ना। अब यहाँ पर भगवान को पुकारने की बात हो रही है ना, यहाँ पर क्या हो रहा है, भगवान को पुकारने की बात हो रही है, तो यहाँ पर हे का प्रयोग हो रहा है ना, भगवान के लिए क्या हो रहा है, हे का प्रयोग हो रहा है। अजी सुनते हो, यहाँ पर अजी क्या है, संबोधन का प्रयोग हो रहा है, यहाँ पे बुलाया जा रहा है ना किसी को, अजी सुनते हो, हे भगवान। तो इस तरह के जो बात है, अरे सुनो, तो अरे जो है यहाँ पर क्या हो गया, संबोधन हो गया। तो ऐसे शब्दों का जब भी प्रयोग हो संबोधन कारक हो जाएगा, अष्टमी विभक्ति हो जाएगी। बात आपको यहाँ पर अच्छे से यह सारी समझ में आ गई होंगी, ठीक है ना। तो यह अंतिम विभक्ति थी, यह अंतिम जो है कारक था हमारा। हमने कारक पूरा समझ लिया है, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो हम थोड़ा सा देख लेते हैं, उसके बाद कारक हमारा पूर्ण रूप से खत्म जो है खत्म हो गया। कारक में और कुछ भी ऐसा नहीं रह जाता है जो बताया जाए। वैसे बहुत डीप है, कारक को समझा जाए तो बहुत जो है समय लग जाएगा समझने में, लेकिन आपकी परीक्षा के लिए इतना ही महत्वपूर्ण है, इससे अधिक आपको कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। सारे कारकों को आपने यहाँ पे अच्छे से समझ लिया है, पढ़ लिया है, ठीक है ना, और उनके उदाहरणों को देख लिया है। हम लोग एक प्रैक्टिस सेट इनका कर लेंगे अलग से। अभी कल जो है, कल की जो क्लास होगी वो प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र को हम जो है हल करने का प्रयास करेंगे। वहाँ पर जो ये प्रश्न आए हुए हैं वहाँ पर डिटेल में उन सब के जो है उनकी सब, उन सब की चर्चा हम यहाँ पर कर लेंगे, ठीक है ना। तो कल की क्लास हम जो है रखेंगे किस चीज़ की, अपनी जो है प्रीवियस ईयर के जो प्रश्न पत्र हैं, हैं उन सबको हल करने का प्रयास करेंगे और जो संभावित प्रश्न बन सकते हैं उनको भी उनसे समझने का प्रयास करेंगे, देखने का प्रयास करेंगे। तो कुछ और महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनको यहाँ पर हम देख लेते हैं एक बार। तो सबसे पहले हम जो है यहाँ पर किसके बारे में देख लेंगे, कर्ता कारक के बारे में जान लेंगे। कर्ता कारक में क्या होगा, सबसे पहले एक बात हमने यहाँ देख ली थी कि यहाँ पर जब भी भूतकाल की बात होगी तभी यहाँ पर ने का प्रयोग होगा, ने चिन्ह का तभी चिन्ह का तभी यहाँ पर प्रयोग होगा जब हम भूतकाल की बात कर रहे होंगे। यह बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। अब जैसे कभी-कभी क्या होता है ना कि यहाँ पर को का भी प्रयोग, ने की जगह पर को का भी प्रयोग होगा ना। जैसे मैंने कहा कि मुझको जाना पड़ेगा, एक मिनट इसका रंग मैं बदल के लिख देता हूँ, मैं ऐसे समझा दे रहा हूँ, इसको लिख नहीं रहा हूँ, आपको दिमाग में रखना है इन सारी चीज़ों को, ठीक है ना। जैसे मैंने कहा कि मुझको जाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पर को का प्रयोग हो रहा है। कभी कभी क्या होता है, यहाँ पर को का भी प्रयोग होगा, लेकिन यहाँ पर ने का भाव छुपा होगा ना, तो यहाँ पर ने का भाव छुपा होगा। तो ऐसे कुछ जो है शब्द आपको, वाक्य आपको मिलेंगे जो थोड़ा भ्रमित करेंगे आपको, इस बात का विशेष ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो यहाँ पर यह हो जाएगा। अब जो है हमारा, अब जैसे एक दो चीज़ें और जो महत्वपूर्ण है उसको हम देख लेते हैं। जैसे आ, मैंने कहा कि जैसे मैंने कहा अधिकरण कारक में, ठीक है ना, अधिकरण की बात अगर हम कर लें तो यहाँ पर क्या होगा, कई बार क्या होता है ना कि यहाँ पर मे का जो है लोप रहता है, यहाँ पर मे शब्द का लोप रहता है, इस विभक्ति का लोप रहता है। जैसे कि उस समय मैं नहीं था, था यहाँ पर उस समय में मैं नहीं था, इसका भाव है ना, यहाँ पर क्या है, मैं का प्रयोग है, या मैं का भाव छिपा हुआ है, ठीक है ना। उस समय में मैं नहीं था, लेकिन यहाँ पर मैं लिखा नहीं गया, मैं लुप्त है यहाँ पर, इस बात को आपको ध्यान में रखना है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है, हमारा अधिकरण कारक ही होगा, ठीक है ना, अधिकरण कारक, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। कुछ ऐसे एक दो चीज़ें थी जो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट थी, बाकी और चीज़ें तो आपने देख ही ली हैं, ठीक है ना। तो यह हमारा आज कारक खत्म हो गया। अब अगली क्लास जो होगी वह हम जो है क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्रों को सॉल्व करेंगे, दो तीन प्रश्न पत्र को कम से कम सॉल्व कर लेंगे, तो बाकी उसके बाद जो अगले टॉपिक बचते हैं उनको भी हम कवर करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद कल की क्लास में हम जो है प्रश्न पत्रों को हल करने का प्रयास करेंगे, ठीक है ना, और जो संभावित प्रश्न है उनको भी अच्छे से समझने का प्रयास करेंगे। ये पूरी क्लास जो है आज कारक की खत्म हो गई। कुछ भी प्रश्न अगर आपका बचता है तो टेलीग्राम से हमसे जुड़ें, वहाँ से प्रश्न आप सीधा कर सकते हैं हमसे, या तो आप दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं कोई भी समस्या अगर आपको वहाँ पर होती है तो, ठीक है ना। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और कोरोना से सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।